बिसमिल्ला आर्माने असलाम लेकों व्यूट फैमिली आई होब आप तब ठीक ठाक होंगे और अलास अलास सबको अपने इस्तों मान में रखें अमीन समामें आज्की विडियोब बहुत पेशल है बहुत ज्यादा भी पेशल है मिरर वर्क और बहुत प्यारी प्यारी आज हम बाइब पाश पहला सूट है जी गुलाशिता का बहुत ही प्यारे से काम के साथ है जीरो साइज का मिरा रख है इसमें ये मल्टी कलर का काम है इन्हीं विसे अच्छा सा कलर लेकर डाई करा लें बीच में बंचिस एवी सका बॉडर एल्ची पर बसमने यह कामना काफी टाइम के बाद आया बनका बला जो मोसली पटिओं वाला अब नेयुकु इसका बाद रै पट्टी का और सारी का मात आयंकं यहां देख लें सॉर। सैडिट इस तरह का जोता है के इसका काम है कि हेवी मिरवर के साथ चिकनकारी पका स買षि को 선보ải कासे के विडियो के ऊन्ग ये सबस् sadece माशाला से सानी इसाथ है और उनक आले वहाद दो सन दूर सुल आएंगे यह आप देखने इस तरह से हैवी इसका बॉर्डर है ठीक है मास्मापटी वाली साइट बहुत प्यारा सूट है आप इसको हलके से किसी कलर मेटाई भी करा लिया ऐसे भी पहन सकते हैं यह इसका फुल भरावत बटा माशाला शीशों के साथ और यह जी इसकी शर्ट पहले बादो दिखाते हैं यहां से इसकी बादो बनेंगे शीशों वाला बॉर्डर और यह है इसकी शर्ट यह देख लें माशाला दामन देख लें कितना इसकी चोड़ाई कितनी जयात है न यह फुल इसका काम है इस तरह से और यह है इसकी बैद बंचिस के साथ और यहां चमक देख लें यह भी बहुत प्यारा सूट है और वाइट इतना प्यारा लग रहा है न स्पेशली अच्छा मुझे कुछ कस्मर कहते हैं हमें वाइट ऐसा सूट चाहिए जो बहुत हुष्षूरत हो कि हमने वाइट पहनने है यह बहुत हुष्षूरत है इसके अपर गोटा पटम अब इतना है चीशा यह बहुत है इसके विच में भी शिशा और घोटा पती का काम है और सब्सक्राइट इक्वल बॉर्डर है इसका यह इसकी शैट है विचुनार बीच आप कुल है यहांसे की बादी आगे सब्सक्राइब यहांसे इसका काम है कॉटा शिशा और यह तक विल्कुल नहीं पैना होगा मैं ग्रंटे के साथ जाते हूं ना यह ग्रेंटा यह बहुत यूनिक ना ही परबली का कि यह हैं यह इसका भरवेंट यह साथ में चिकन कारी गए यह देखने मरोडी वाल चिकन कारी और फॉर साइडिट काम पैटरन भी बहुत प्यार है यह देखें पीछ में चीज में शीशे के बनचीश है साथ शीशों के बनचीश है फुल ये द्वट्टे में माशाला एक से बढ़ कर एक सूट है ये इसका झी four-sided quarter आगया ये इसकी shirt है एकले पस सारे शीशे है है यह देख लें गला इसका फुल शीशों के साथ है और इधर सारा वही इसका जाल है चिकनकारी और पके का यहां से जीए वादू आएंगे बादें पर इसका बॉडर और उपर वही शीश्य ज्लूबते में है ये फुल जाल ये काम है मैं दिखाया दूबते में आपको और ये कला है कला देख लें माशायला ये सारा कल आज की वीडियो आपको इतना मतलब ना इतनी पसंद आने वाली है कि आपने सोचना है कि कौन सा सूट लें और कौन सा छोड़ें ये मैं आपको करंटिक साथ क्या रही हूं अच्छा इसकी वैक पर भी सारे वो शीशों के बंची के एक ये है और एक बिल्कुल एंड में है ना तो जिनको ये चीप पसंद है वो वीडियो पूरी देखिए का दोनों कलर देख लिजेगा और दोनों का स्क्रीन शॉट भेट दीजेगा जो अवेलेबल होका मिल जाएगा ये पिंक सा कलर है ठीक है पिंक रहोता है ना वैसा कलर है इसकी मैं डिटेल बता दू दिसंबर में इसके साथ का सूट बन कराया था तब से मैं दियो अब दो सूट त्यार हुए है इसके अपर जी ये देखें फैंसी वाली तारकशी है जिसके अंदर फूल और स्ट्राइल बना होता है सिंपल तारकशी नहीं है ये उसके बा ये इसकी शर्ट है इसके पहला कलर ये है इसकी बाद दू भी आपके भरेवे बनेंगे ये इसकी शर्ट का सारा पैटरन है मैं दबारा से दिखा देती हूँ ये देख लें ये वह चीज नहीं है जो आपको नतारकशी और कच्चे के काम की मिलती है और ये इसकी बैक है ठूल की बहुत खPlusूरत स्वोट है ये इसका बॉडर है ये देखे ये इसका बॉडर है ये इसका दूसरा बॉडर है अच्छाए मात्या बंच साइड पर चोटे फूल है और पलु वाल आनुपर थोड़ी से बड़े है अच्छे लगता है नो पलुणपर बड़े पीच मे इसके सारा काम है बहुत प्यारा सा लेमन कलर है यह फोर साइड इसका दुबटा शिशों के साथ शायट आपका और कट्या मिक्स काम है सारा आपको ना टोटल हैंड वर्क का मिलेगा इसमें आपको यह वैक है इसकी फूलों के साथ यहां से इसका दुसरा बात हुए मैं आपको दिखाते हूं एक इसका बॉर्डर यह है फिल्कुल जीरो साइज का बॉर्डर फिर इसका यह बॉर्डर फिर यह फिर यह इस तरह से ऐसे ठीक है यह ठीक है क्लेर हो गई होगी अच्छा यह है जी बहुत प्यारा सा ब्लू गरे सा शेड है इसके उपर जी एंकर का थ्रेड है और इसके उपर मुकेश है कामदानी है साथ में क्रॉस्टिच है ठीक है एंकर की वज़या से कपड़ा इतना प्योर का सॉफ्ट हो जाता है इतना सॉफ्ट हो जाता है बहुत प्यारा लगता है एंकर का धागा यह देख लें जी शाइनिंग आप कपड़े की दे दे कि ऐन ग्रेख क्ली वाला है रे बिलू सा कलर कंए यह देखेए यह दे करता स्थाइल में कि दामन देखें माशा ओलो ऐस सारे का थ्रट है यहाँ झाला इस तरहां से जिदवातु है और यहां से इसके बातों है और यहां पर भी सारा एक परARA कॉल्डन मुकेश का जन आचा यह है जाली-वाली उसकी चिकनकारी के साथ हदो बन करते रहां और काफी डिमानुद में था ये सूट यह ते पर स्फेकनपारी का एलग से निद्ट say श्चाश्य वहते हैं आच्छी वाली होते है ब्लैक नहीं धो बंची देखें जी, माशाललह ये जाली ये देखने है, जाली वाला पैटरन है इसका, weid chicken कारी का suit, जाली वाला पैटरन, इसका बीच वाले बंची देखें माशाललह कितना डिफरेंट और उनीक काम है, ठीक है डाइय अबल है आपTA ही करा सकते हैं, इसको बछादें यह देखें जी यह जाल में चिकन-कारी के जाल में की शर्ड नहीं सारी जाल वाला पैटर में बनावा है और सारी इसम Dontn глаз है यहाँ से जी बाद चीज बॉर्ड बुर्डु है उपर इस तरह से बॉर्डर यह इसका काम ऐ ठीक है, फाइन वाली है टिकन कारी बैक पर इसके च्छन है और इसके असल हुबसूरती बैक एक यह देखे, एक, और दौ और तीन, तीन बाडर हैं, ने भी मुकेश लगी है और जानी वाली, जो है ना, वो है, केरी है, यह इसका बात आचा यह है, जाल वाला, इसमें है बहुत प्यारा है ना ये ग्रीन हैं ना ये कासनी है ब्राउन है मेंदी ग्रीन टाइप का कलर है ये ना लग है आप क माशियMiss यहां से पैग साथ मैं दिखा देती हूँ करीब से भूल है ठीट यह और बेल और ये दरकशी एक काइबना और कला मुंहार इसका यह ओला कलेर गुलर उसका ना कलेर नहीं आएगा बहुत अच्छा कलर है हाँ जी यह है जी दूसरा सूट जो मैं आपको पिंक दिखाया है मैंने टी पिंक उसके साथ का यह है इसका कलर भी बहुत प्यारा और डिफरेंट है लेमन कलर है सेम वही पैटरन है तकरिपन इसमें जो है ना कच्छा टांके का काम है ठ पाइन वाली जितमें डिजाइन होता है उतके बाहिर सारा शिष है फुल जाल में दिबटर है ठीक है बहुत प्यारा और डिफरेंट का कलर और काम माशाला बहुत बहुत प्यारा है यह दो सूट आप देख लें दिसंबर में आया था उसकी बाद मैंने दो सिब बने दिए कितना टाइम लग गया है यह इसकी शैड है यह आपको बिछा के दिखाते हैं यह देखें माशाला यह इसका काम है भरे वे बादों आएंगे साइट से यह इसका फुल जाल में शैड का काम आजाएगा और यह इसकी बैक है यह मैं दोबारा दिखा देती हूँ यह देखें ये ये देखें साथ में ना ये काम देखिए कितना यूनीक है फैंसी तारक शीयर इसकी और ये इसकी बैक है पादों की बैक और शेट की बैक आज यूडियो यहीं तक थी अमीद है पसंद आई होगी इनकी रेंड सबकी डिफरेंट है आप मुझे से डिटेर पूछी जिएगा और मेरे वड़स अप नमबर दोनों दिये वे उतने अपना ख्यार रखेगा दौा में याद रखेगा अलाफेश